हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपको हमारे चैनल Thecrochet Lover पे। फ्रेंड देखिए ये आज का वीडियो, मैंने ये आज टेबल क्लॉथ का डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। ये काफ़ी खूबसूरत है बनाने में। अगर आप इसे बनाइएगा तो ये बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगी और आप सीख लीजिएगा। पूरा चेन चेन दे करके बनाया गया है ये डिज़ाइन। ये देखिए बिल्कुल लेटेस्ट है। और जो ये थोड़े थोड़े ऊन लगे हैं, तो जो ये मैंने स्वेटर वगैरह बनाई हूँ, थालपोश वगैरह बनाई हूँ, उसमें से जो बच गया है वो उसी ऊन से मैंने ये रंग बिरंगा ये टेबल क्लॉथ बनाई हूँ। तो चलिए मैं ये वीडियो आपको बना करके बताती हूँ कि ये डिज़ाइन मैंने किस तरह से बनाया है। तो इसको बनाने के लिए मैंने ये कुछ कलर्स लिए हैं ऊन के, जो मुझे जो पसंद आएगा इसका कॉम्बिनेशन करके मैं आपको बताती हूँ। तो मैं वीडियो अब स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैं इसमें मैजिक चैन दूंगी। ये देखिए, ये मैंने मैजिक चैन दिया है हर बार की तरह। उसके बाद मैं इसमें छः सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये रहा छः। छः सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद थोड़ा सा इसको खींच दूंगी, ये जो बची हुई डोरी है, और उसको फर्स्ट वाले चेन में इस तरह से अटैच करना है। ये देखिए ये हमारा हो गया। अब इसे मैं फाइनली ऐसे खींच के ये हमारा एक छोटा सा सर्कल बन गया छः सिंगल क्रोशिया की। अब जो ये मेरा छः सिंगल क्रोशिया है, अब इसके ऊपर, इस सभी चेन्स के ऊपर एक फंदे में दो बार सिंगल क्रोशिया बन जाएगा, तो टोटल हमारा ट्वेल्व हो जाएगा। तो देखिए ये दो चैन लेने के बाद अगेन मुझे इसी में सिंगल क्रोशिया बनानी है। एक, ये हो गया दो, फिर नेक्स्ट वाले में दो, इसी कलर से, येलो कलर से ही मैं बारह बनाऊंगी। चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, और ये लास्ट फंदे का दो, बारह बन गया मेरे। ये जो बारह बन गया और इसमें आके अटैच कर देना है। तो कुछ इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन देखने में लगेगा। ये देखिए, अब इसको मैं कट करके कोई दूसरा सा जो इससे बिल्कुल मेल खाता हुआ है कलर वो लगा दूंगी। तो ये देखिए, मैं इसमें कुछ चटकीला कलर डाल रही हूँ। तो मैंने इसमें क्या किया है, ऑरेंज कलर का ऊन डाला है। उसके बाद छः चैन दे दूँगी, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन देने के बाद फिर से इसको इसमें डाल के ध्यान से डिज़ाइन को देखना है। छः चैन, उसके बाद मैं इसमें डाल के इसको, ये देखिए, ये छः चैन जब दे दी हूँ मैं, तो इसमें फंदे मैं चार बार लपटूंगी, एक दो तीन और ये हो गए चार। चार बार लपटने के बाद नेक्स्ट वाले जो चैन है उसमें डालूंगी और हर एक फंदे को मैं कम करते जाऊंगी फंदे लेकर के। ध्यान से देखिएगा ये डिज़ाइन, एक बार, दो बार, तीन बार और ये रहा चार बार। तो इस तरह से मेरा ये फंदा घट गया। अब जो ये दो बचे हुए हैं, दो, दो को फिर दो बार लपेट के, और जो हमारा ये है, ये फर्स्ट और नीचे से गिनेंगे फर्स्ट और सेकंड, सेकंड वाले में डाल के फिर से कम करना है। और किस तरह कम करना है देखिए, एक दो, ये बच गए कुल हमारे तीन, तो तीन का एक कर देना। तो ये इस तरह हमारा कुछ बन जाएगा। इस तरह मुझे पूरा बनाना है। ये देखिए, कुछ इस तरह से मेरा फ्लावर बनेगा, जिस तरह मैंने समझाया है आपको। अभी फिर से मैं आपको फ्लावर बता रही हूँ किस तरह से बनेंगे। ये देखिए, ये सबसे पहले छः चैन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन लेने के बाद चार फंदे लूँगी इसी क्रोशे में, एक दो तीन चार। चार चैन लेने के बाद मैं ये बगल वाले में इसमें ऐसे डाल के फिर एक घटाऊँगी, उसके बाद फिर से एक घटाऊँगी। हर फंदे, चार फंदे को घटाने के बाद यहाँ बच जाएँगे मेरे पास दो फंदे। दो फंदे बनेंगे तो फिर मैं दो ले लूँगी। दो फंदे लेने के बाद देखिए नीचे से एक और ये दो, ये दूसरे वाले में फंदे में, ये दूसरे वाले फंदे में मैं, ये दूसरे वाले फंदे में मैं डाल के फिर से कम करूँगी, एक, दो। अब तो हमारे पास बच जाएँगे तीन, तो तीन का एक कर दूँगी। तो कुछ इस तरह से बना। फिर से छः चेन लेकर एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः चेन लेके अगेन फिर इसी में डाल के सिंगल क्रोशिया बन जाएगा ये हमारा। तो ये एक और हमारा फ्लावर बन गया। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये कुल हमारा फ्लावर जो है बारह बन जाएगा। तो मैं पूरा बारह बना करके आपको दिखा रही हूँ। डटे रहिए आप हमारे वीडियो के साथ। ये देखिए, ये हमने फ्लावर बना लिया। अब मैं इसे काउंटिंग करके बता रही हूँ। One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve बन गए हमारे। अब मैं इसको इसमें अटैच कर दूंगी इस तरह से। तो ये हमारे पूरे ट्वेल्व बन गए इस तरह फ्लावर। आप चाहे तो इस तरह का फ्लावर का भी आप ऐसे ही बना बना के ज्वाइंट करके भी आप इसे बेडशीट या टेबल क्लॉथ का रूप दे सकते हैं, लेकिन मेरा तो डिज़ाइन थोड़ा कुछ बड़ा है तो मैं थोड़ा बड़ा ही बनाकर बताऊंगी आपको। अब जैसे ये हो गया, होने के बाद मैं इसमें कोई दूसरा कलर लगाऊंगी। ये देखिए, कोई दूसरा कलर लगा के दिखा रही हूँ आपको। तो ये अपना चॉइस है, आप कोई भी कलर लगाए। तो चलो मैं ये कलर लगा कर दिखा रही हूँ और इसके आगे का स्टेप बता रही हूँ। सबसे पहले मैं इस कॉर्नर से शुरू करूँगी बनाना, और मैंने दूसरा कलर लगा दिया है। तो इस कॉर्नर में बनाने के लिए तीन चैन, तीन चैन लेने के बाद मुझे छः बार डबल क्रोशिया बनानी है इसमें। ये देखिए छः बार, तो दो बन गए। दो डबल क्रोशिया के बाद दो चैन, फिर से दो, फिर से दो चैन, ये हमारा दो चार छः बन गया। और ये छः के बीच दो बार मैंने डबल दो दो बार चैन लगाए हैं।
फिर मैं चार चैन बनाऊंगी। ध्यान दे, से देखिए डिज़ाइन। एक, दो, तीन, चार। चार चैन बनाने के बाद फिर जो इस, ये जो इसका फ्लावर है, इस फ्लावर के सेंटर वाले में, ये जो फ्लावर बना हुआ है इसके सेंटर वाले में मैं डाल के सिंगल क्रोशिया बना दूंगी ऐसे। ये बन गया मेरा। फिर चार चैन, एक, दो, तीन, चार। फिर से आप या तो सिंगल क्रोशिया डालिए या नहीं तो हाफ सिंगल क्रोशिया भी बना सकते हैं। यहाँ भी चार चैन देने के बाद इस तरह बना दीजिए, बन गया। तो इस तरह बनेगा। फिर मैं यहाँ हमारा जो है इसके सेंटर में छः बार बनेगा। चार चैन बनाने के बाद चार चैन हो गया मेरा, और इसमें छः डबल क्रोशिया सेम उसी तरीके से एक, दो, फिर से दो चैन, फिर से दो, फिर से दो चैन, ये मेरा बन गया। फिर से चार चैन, एक, दो, तीन, चार, और फिर से इसमें डबल क्रोशिया। मैं तो डबल क्रोशिया बनाई, आप हो सके तो सिंगल भी बना सकते हैं, बट मैंने डबल बनाए हैं। ये देखिए हो गया। फिर से चार चैन, ये देखिए यहाँ डाल के फिर से डबल चार चैन, और यहाँ फिर छः बार। मुझे चार कोना निकालना है इसमें, एक, दो, फिर दो चैन, फिर दो, मतलब छः, फिर दो। तो ये हमारा इस तरह बनेगा। आगे बनाती हूँ। तो ये देखिए कुछ हमारा इस तरह से डिज़ाइन बन जाएगा। और जो लास्ट का बचा है उसको मैं एक, दो, तीन, चार चैन दे के इसमें अटैच कर दूंगी इस तरह से। तो ये हमारा पूरा इस तरह का डिज़ाइन बन जाएगा। अब आगे के लिए मुझे दूसरा कलर लेना है, तो मैं दूसरा कलर लेकर आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने वाइट ले लिए इसमें, ठीक है, मैंने इसमें वाइट कलर चेंज किए। तो जहाँ मैंने छः बनाए थे तो यहाँ मैं डालूंगी इसमें डाल के मैं नेक्स्ट कलर चेंज कर दूँगी इस तरह से। और इसमें तीन चेन ले लूँगी, दो, तीन। तीन चेन लेने के बाद ये हमारा एक सिंगल क्रोश, डबल क्रोशिया बन गया है। और जो ऊन हमारा बचा हुआ है उसको मैं साथ में लेकर के चलूँगी और दूसरे वाले चेन में दो बार बनाऊँगी डबल क्रोशिया। और हमारा सेंटर का दो आ गया, ये देखिए ये सेंटर का दो आ गया। तो सेंटर का दो में मैं बिना, बिना फंदा लिए हुए, बिना चेन लिए हुए मैं इसमें चार बार बना देती हूँ। एक, दो, एक चैन, फिर दो। और जो बगल वाले फंदा बचा हुआ है इस वाले में, इसमें मैं दो बना देती हूँ, एक, दो। और फिर नेक्स्ट उसके बगल में सिंगल ही बना दूंगी इस तरह। और जो हमारा ये चार का चेन लगा हुआ है उस चेन में भी मैं तीन बार या चार बार डबल क्रोशिया बनाते चले जाऊंगी, एक, ताकि ये मेरा भरा लगे। फिर बगल में भी सेम उसी तरह से चार या तीन बना देंगे डबल क्रोशिया, दो, तीन, एक बार और। फिर दूसरे वाले में भी सेम इस तरह मेरा पूरा ये बन जाएगा। मैं और नेक्स्ट आगे बनाकर बता रही हूँ आपको। तो ये देखिए, ये मैंने पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक बना लिए हैं। आप अच्छी तरीके से देख लीजिए, ये कोना का कोना भी निकाल दी हूँ मैं। और ये मेरा एक लाइन और लास्ट का वो भी बता रही हूँ। तो ये देखिए, ये इस तरह से डिज़ाइन बनने के बाद मैं इसमें फिर से चार चैन ले लूँगी, तीन, चार। आप चाहे तो एक ज़्यादा भी ले सकते हैं, पाँच। और उसके बाद यहाँ डाल के इस तरह से निकाल दीजिए आप। हर दो फंदे तीन फंदे के बाद इसमें आप इसी तरह से बना दीजिए, चार, पाँच, और ये इसमें सिंगल क्रोशिया बना देना है। ये देखिए इस तरह से बनाते जाइए, तीन, चार, पाँच, ये तीन फंदे छोड़ के एक, दो, ये तीसरे फंदे में इस तरह फिर से पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और ये एक, दो, तीसरे फंदे में इस तरह भी बना दीजिए। तो ये पूरा इस तरह हमारा बन जाएगा। दोस्तों आप लोग भी बनाइए इसे और अपने घर को सजाइए। तो मैं ये पूरा बना करके आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने इसको पूरा कर लिया है, इस फ्लावर्स को पूरा कर लिया है और ये लास्ट का जो बचा है उसको मैं इसमें अटैच करके यूँ इस तरह निकाल दूँगी और इसको कट कर दूँगी। तो ये हमारा आज का वीडियो बनके तैयार है। मुझे उम्मीद है आपने इसे बहुत ही अच्छी तरह से देखा होगा। ये देखिए, ये तो बच्चे कच्चे थोड़े थोड़े ऊन में ही बन जाते हैं दोस्तों। ये देखिए, इसका चार कोना बिल्कुल निकलना है इस तरह से, और ये जो हमने पहले बनाया है इस तरह से। इसको एक चीज़ का ध्यान आपको रखना होगा, जो ये जो आप चेन दिए हैं पाँच पाँच का, पाँच पाँच का, इस चेन को मैं इस तरह से ज्वाइंट करूँगी। तो ये जो ज्वाइंट करूँगी तो ये चेन हमारा दोनों पल्ले का अच्छा बिल्कुल सेम होना चाहिए। जितनी यहाँ होनी चाहिए उतनी यहाँ भी, ताकि मुझे सिलाई करने में सुविधा हो सके। तो चलिए आप लोग बनाइए, मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से बताई हूँ। दोस्तों आप हमारे वीडियो को बार-बार देखिए ताकि आपको हमारा डिज़ाइन बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। और अपने दोस्तों को ये हमारा वीडियो शेयर ज़रूर कीजिए और वो ताकि वो भी हमारे इस वीडियो के साथ जुड़े, इस चैनल के साथ जुड़े। और जो नए जुड़े वो हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर एक नया वीडियो सबसे पहले आपके मोबाइल पर जाएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग दूसरे वीडियो हमारा, तब तक हमारा वीडियो ये आप बार-बार देखते रहें, शुरू से लेके अंत तक हमारा वीडियो देखें, बहुत सारे वीडियो हैं। तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत थैंक्स।